नमस्कार दोस्तों, Shaurya Classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम रुचिरा भाग एक NCERT की संस्कृत की किताब का एक chapter का हिंदी अनुवाद और उसके शब्दार्थ को जानेंगे। दोस्तों, वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर लेता हूं कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि इस वीडियो का कोई भी important पार्ट आपसे मिस ना हो। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पहले मैं एक पैराग्राफ को पढ़ूंगा, फिर उसके बाद शब्दों का या एक एक वाक्यों का अर्थ बताएंगे, ठीक है। इसी के साथ हम अपना हिंदी अनुवाद करेंगे और chapter के लास्ट में हम इनके शब्द के अर्थों को जानेंगे। पुष्पोत्सवः उत्सवप्रियः भारत देशः। अत्र कुत्रचित् शस्योत्सवः भवति, कुत्रचित् पशुत्सवः भवति, कुत्रचित् धार्मिकोत्सवः भवति, कुत्रचित् च यानोत्सवः। एतेषु एव अस्ति अन्यतमः पुष्पोत्सवः इति। अयं फूल वालों की सैर इति नाम्नः प्रसिद्धः अस्ति। उत्सवप्रिय भारत देश अर्थात भारत देश उत्सवों का प्रिय है। अत्र कुत्रचित् या अर्थात यहाँ पर कहीं कुछ शस्योत्सवः भवति, कुछ शस्योत्सव यानी फसलों के उत्सव, शस्य होते हैं फसल और उत्सव यानी त्योहार, तो फसलों का त्योहार होता है। कुत्रचित पशु उत्सव यानी कहीं पर पशु उत्सव यानी पशुओं का, जानवरों का उत्सव यानी त्योहार। कुत्रचित धार्मिकोत्सवः कहीं पर धार्मिक उत्सव और कहीं पर यानोत्सव यानी गाड़ियों का त्योहार होता है या मनाया जाता है। एतेषु एव अस्ति अन्यतमः पुष्पोत्सवः इति, और इनमें से एक सबसे अलग जो है वो है पुष्पोत्सवः अर्थात फूलों का उत्सव। अयम फूल वालों की सैर इति नाम्नः प्रसिद्धः अस्ति, और यह फूल वालों की सैर इति नाम्नः यानी इस नाम से प्रसिद्धः अस्ति, प्रसिद्ध है। आगे देखते हैं। देहल्यां मेहरौली क्षेत्रे अक्टूबर मासे अस्य आयोजनं भवति। अस्मिन् अवसरे तत्र बहुविधानि पुष्पाणि दृश्यन्ते, परं प्रमुखम् आकर्षणं तु अस्ति पुष्पनिर्मितानि व्यजनानि। जनाः एतानि पुष्पव्यजनानि योगमाया मंदिरे बख्तियार काकी इत्यस्य समाधिस्थले च अर्पयन्ति। केचन पाटलपुष्पैः निर्मितानि, केचन कर्णिकार पुष्पैः, अन्ये जपाकुसुमैः, अपरे मल्लिका पुष्पैः, इतरे च गेंदा पुष्पैः निर्मितानि व्यजनानि नयन्ति। अर्थ जानते हैं इसका। देहल्या मेहरौली क्षेत्रे अर्थात दिल्ली के मेहरौली क्षेत्र में अक्टूबर मास में, अक्टूबर के महीने में अस्य आयोजनम भवति, इसका आयोजन होता है। किसका आयोजन? पुष्पोत्सव का।
अस्मिन अवसरे, इस अवसर पर, तत्र बहुविधानि पुष्पाणि दृश्यन्ते। तत्र यानी वहाँ, बहुविधानि यानी बहुत प्रकार के, पुष्पाणि यानी फूलों के या फूल दृश्यन्ते अर्थात देखे जाते हैं, अर्थात यहाँ पर बहुत सारे फूल देखे जाते हैं। पुष्पोत्सव है तो वहाँ पर बहुत सारे फूल देखे जाते हैं। परम प्रमुखम आकर्षणम तु अस्ति पुष्प निर्मितानि व्यजनानि। यहाँ पर बहुत सारे फूल तो देखे जाते हैं, लेकिन इसके अलावा जो सबसे प्रमुख आकर्षण होता है, जो चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं, आकर्षित करती हैं, वो है पुष्प निर्मितानि व्यजनानि, कि फूलों से बने हुए पंखे, जो हाथ वाले पंखे होते हैं या फूलों से बने हुए पंखे। जनाः एतानि पुष्प व्यजनानि योग माया मंदिरे बख्तियार काकी इत्यस्य समाधिस्थले च अर्पयन्ति। जनाः अर्थात लोग, एतानि इन पुष्प व्यजनानि फूलों के पंखों को योग माया मंदिरे और बख्तियार काकी इत्यस्य समाधि स्थले इनके समाधि स्थलों में अर्पयन्ति, अर्पित करते हैं। जो ये फूलों से बने जो व्यजनानी हैं, पंखे हैं, इनको लोग योग माया के मंदिर में और बख्तियार काकी की जो समाधि स्थल है इन पर चढ़ाते हैं या अर्पित करते हैं। केचन पाटल पुष्प ही निर्मितानि, केचन कर्णिकार पुष्प ही, अन्य जपा कुसुमई, अपरे मल्लिका पुष्पै, इतरे च गेंदा पुष्पै निर्मितानि व्यजनानि नयन्ति। लोग हैं वो केचन पाटल पुष्प अर्थात गुलाब के फूलों से बने हुए, और केचन कर्णिकार पुष्प, कर्णिकार अर्थात कनेर के फूलों से, जपा कुसुम यानी गुड़हल के फूलों से, मल्लिका पुष्प इतचा गेंदा पुष्प अर्थात गेंदा गेंदे के फूलों से बने हुए जो व्यजनानी है, पंखे हैं, उनको लोग खरीद कर यहाँ से ले जाते हैं। कहाँ से? पुष्पोत्सव से। दोस्तों अब आगे देखिए, अयम उत्सवः दिवसत्रयं यावत् प्रचलति। एतेषु दिवसेषु पतंगानाम् उड्डयनं विविधा क्रीडाः मल्लयुद्धं चापि प्रचलति। अयम उत्सवः यानी इस उत्सव में, अयम उत्सव अर्थात यह उत्सव, दिवसत्रयम यानी तीन दिन, यावत यानी तक, प्रचलति चलता है। यह जो पुष्पोत्सव है तीन दिन तक चलता है या तीन दिन तक मनाया जाता है। एतेषु दिवसेषु इन तीन दिनों में, पतंगानाम उड्डयनम पतंगों को उड़ाया जाता है, विविधा क्रीड़ा बहुत से खेल होते हैं, मल्लयुद्धम च मल्लयुद्धम अर्थात कुश्ती, च अपि और भी कुश्ती भी प्रचलती चलते हैं या होते हैं। दोस्तों आगे देखिए, इसका अंतिम भाग है पाठ का। विगतेभ्यः द्विशत वर्षेभ्यः पुष्पोत्सवः जनान् आनन्दयति, मध्ये इयं परंपरा स्थगिता आसीत्।
परम स्वतंत्रता प्राप्तेः पश्चात इयं मनोहारिणी परंपरा पुनः समारब्धा। पुष्पोत्सवः अद्यापि सोल्लासं सोत्साहं च प्रचलति। विगतेभ्यः द्विशत वर्षेभ्यः अर्थात बीते हुए 200 वर्षों से पुष्पोत्सवः पुष्पोत्सव जनान आनंदयति, लोगों को आनंदित करता है। मध्य अर्थात बीच में इयं परंपरा, यह परंपरा स्थगित आसीत, स्थगित हो गई थी। कौन सी परंपरा? पुष्पोत्सव की परंपरा। परम बाद में स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद इयं मनोहारिणी परंपरा, यह मनोहारी परंपरा पुनः समारब्धा, यानी यानी इस परंपरा को फिर से दोबारा से शुरू किया गया। पुष्पोत्सवः अद्यापि सोल्लासम सोत्साहं च प्रचलति। और पुष्पोत्सव आज भी बहुत ही उल्लास से और उत्साहपूर्वक मनाया जाता है। इसके बाद अब हम पाठ में आए हुए कुछ शब्दों के अर्थों को जानेंगे। जो कठिन शब्दार्थ हैं वो इस प्रकार हैं। उत्सव प्रिय अर्थात उत्सवों का प्रेमी, कुत्रचित अर्थात कहीं पर, शस्योत्सव अर्थात फसलों का उत्सव, पशुत्सव पशुओं का उत्सव। और यहाँ पशु उत्सव में संधि है जिसका नाम है दीर्घ संधि, अर्थात पशु धन उत्सव, पशु प्लस उत्सव। यहाँ पशु के उकार और उत्सव के उकार को दीर्घ हो जाता है, इसलिए पशु उत्सव बनता है। उसके बाद है यानोत्सव अर्थात गाड़ियों का उत्सव, अन्यतमः अर्थात कई में से एक, पुष्पोत्सव अर्थात फूलों का उत्सव, इति नामनः अर्थात इस नाम से, अवसरे अर्थात अवसर पर, पुष्प निर्मितानि अर्थात फूलों से बने हुए, व्यजनानि पंखे, पुष्प व्यजनानि फूलों के पंखे, समाधि स्थले अर्थात दरगाह, अर्पयंती अर्थात अर्पित करते हैं, पाटल पुष्प ही अर्थात गुलाब के फूलों से। पाठ में आए हुए अन्य जो शब्दार्थ है वो इस प्रकार हैं। कर्णिकार पुष्प ही कनेर के फूलों से, जपा पुष्प ही अर्थात जवा कुसुम या गुड़हल के फूलों से, मल्लिका पुष्प ही अर्थात चमेली के फूलों से, नयंती अर्थात ले जाते हैं, यहाँ पर न धातु है, न धातु का प्रयोग ले जाने के अर्थ में होता है। यावत अर्थात तक, यहाँ तक वहाँ तक बोलते ना, तो यावत। प्रचलती अर्थात चलता है, पतंगा नाम पतंगों का, उड्डयनम उड़ाना, मल्लयुद्धम अर्थात कुश्ती। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमें कमेंट करके बताएं और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करें। आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।